तो दोस्तों आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में आज हम स्पोकन इंग्लिश में जो बहुत ही ज़्यादा जो कॉमनली यूज़ होने वाले जो आपके हेल्पिंग वर्ब है, Modal verb हैं, उन सबको कवर करने वाले हैं और उनके द्वारा हम अपनी सेंटेंसेस को जिन्हें हम अपनी डेली लाइफ में बोलते हैं किस तरह से बनाते हैं, किस तरह से ट्रांसलेट करते हैं हिंदी से इंग्लिश में, तो वो सब हम इस वीडियो में देखेंगे। और इस वीडियो में हम उनको एग्जाम्पल्स के साथ देखेंगे। एक साइड उनकी इंग्लिश लिखी होगी, एक साइड उनकी हिंदी लिखी होगी, जिससे कि आपको समझने में आसानी हो जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को आप लास्ट तक देखना। ये जो हमारी सीरीज चल रही है, इस सीरीज को यदि आपने पूरा देख लिया तो आगे कभी भी आपको किसी भी प्रकार की जो है प्रॉब्लम नहीं होगी स्पोकन इंग्लिश में। किसी भी प्रकार की हेल्पिंग वर्ब, Modal verb, उनको समझने में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो आप हमारी सीरीज को लास्ट तक देखना और जितनी भी वीडियो इसमें डले उन सबको देखना, आपकी इंग्लिश डेफिनेटली जो है इंप्रूव हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम देखने वाले हैं Could के बारे में। Could का मतलब क्या होता है? तो देखिए Could का मतलब होता है सका या फिर पाया। इसका मीनिंग है कि किसी काम को कोई कर सका या फिर कर पाया, या फिर आप इसे जो है नेगेटिव में बनाओगे तो कुछ ऐसा सेंस निकलेगा कि कोई किसी काम को नहीं कर सका या फिर नहीं कर पाया। तो इसका जो सेंस है वो आपका पास्ट की तरफ जाता है। Could का यहाँ पर सका और पाया का सेंस पास्ट की तरफ जाता है। Could का एक दूसरा मतलब भी होता है जो है आपका सकता था। सकता था से ही आपको पता चल रहा है कि ये आपका पास्ट की तरफ जाता है। तो सकता था तो आपको सबको पता होगा। तो मैंने यहाँ पर आपको सका और पाया के बारे में बताया है। तो देखिए इसके एग्जाम्पल से पहले हम इसका स्ट्रक्चर देखते हैं सबसे पहले। तो देखिए इसका स्ट्रक्चर क्या है। इसके स्ट्रक्चर में आपको सबसे पहले सब्जेक्ट यूज करना है, उसके बाद Could का यूज करना है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और सबसे लास्ट में आपके जो भी ऑब्जेक्ट होते हैं उन सबको आपको लिख देना है। तो चलिए देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स। तो देखिए पहला एग्जाम्पल क्या है, मैं नहीं कर पाया। तो यहाँ पर हमने इसे नेगेटिव में लिया है, यानी कि आई Could not do, यानी कि मैं नहीं कर पाया। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, नेक्स्ट है वो नहीं जा पाया, तो ही कुडंट गो। तो इस तरह से किसी चीज को कर पाए या नहीं कर पाए, उन सब के लिए आपको Could का यूज करना है। तो Could आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि Could का यूज हम पास्ट के उन सभी वाक्यों को बताने के लिए करते हैं जिन्हें हम कर पाए या फिर नहीं कर पाए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है इसका वो देख नहीं सका, यानी कि ही Could not सी। तो इस तरह से आप इन्हें ट्रांसलेट करेंगे। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा हैज और हैव। यदि हम इनके साथ टू लगा दें तो इनका क्या सेंस निकलेगा। तो देखिए यदि हैज और हैव इन सब के साथ आप टू लगाओगे तो इसका सेंस निकलेगा करना है, यानी कि कोई काम करना है, इस तरह का कुछ सेंस निकलता है। तो चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। उससे पहले इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद हैज या फिर हैव, और उसके बाद टू, और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और उसके बाद आपका जो ऑब्जेक्ट है वो आपका आ जाएगा।
अब कुछ बच्चों को कंफ्यूजन होगा कि हैज और हैव, हमें कैसे पता चलेगा कि हैज लगेगा या फिर हैव लगेगा। तो देखिए जितने भी आपके थर्ड पर्सन सिंगुलर होते हैं, थर्ड पर्सन सिंगुलर का मतलब है ही सी इट, यानी कि ये थर्ड पर्सन है और सिंगुलर है, तो इन सब के लिए आपको यूज करना है हैज का, और इन तीन चीजों को छोड़कर ही सी और इट, अब जितने भी बच जाते हैं उन सब के साथ आपको Have to का यूज करना है। एक आपका नाम और रह गया, यदि किसी चीज का कोई नाम है और यदि वो सिंगुलर है तो उसके साथ भी आपको हैज का ही यूज करना है। तो चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं और, और अच्छे से इसे समझते हैं। मुझे जाना है, मैंने बोला था कोई काम करना है, तो यहाँ पर है मुझे जाना है, तो इसकी इंग्लिश बनेगी आई Have to go, यानी कि मुझे जाना है। नेक्स्ट देखिए, उसे पढ़ना है, यानी कि ही Has to स्टडी। अब देखिए मुझे, मुझे यानी कि आई, आई आपका फर्स्ट पर्सन है, इसलिए मैंने हैव का यूज किया है और उसके बाद टू और उसके बाद गो। लेकिन मैंने बोला था ही सी और इट, उन सब के साथ आपको हैज का यूज करना है। तो यहाँ पर देखिए उसे, उसे को यानी कि वह, वह क्या है आपका थर्ड पर्सन सिंगुलर है, तो इसके साथ हमने हैज का यूज किया है। तो इस तरह से आप इसे देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, हमें खाना है यानी कि वी Have to ईट। तो इसी तरह से आपको प्रेजेंट में या फिर नियर फ्यूचर में कोई काम करना है तो उस वाक्य को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए आपको हैज, हैव और इसके साथ टू, इसका सहारा लेना पड़ेगा और आपका पूरा वही सेंस निकलेगा जो आप बोलना चाहते हैं। मुझे जाना है, मुझे खाना है, मुझे पीना है, मुझे सोना है, मुझे पढ़ना है, इन सबको आपको I Have to go, I Have to sleep, I Have to read, I Have to study, I Have to, जितने भी आपके व-, जो कार्य हैं उन सबको आपको Have to के बाद लगा देना है, Has to के बाद लगा देना है। डिपेंड करता है आपका सब्जेक्ट क्या है और उसके बाद आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा देनी है। तो Has to और Have to ये भी आपके क्लियर हो गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपका विल। अब देखिए विल को आप गा गे गी इससे समझते हैं। आपने टेंस पढ़ोगे वहां पर आपने देखा होगा कि विल का यूज हमने कैसे समझा है, गा गे गी। लेकिन ये गा गे गी तो सब चीज में आता है, इनको आप भूल जाओ। मैं आपको विल का यूज बताता हूं, विल का यूज आपको कहां पर करना है। जहां पर भी आपको विल मिले इसका मतलब है कि वो फ्यूचर का सेंटेंस है। गा गे गी तो आपका वुड वाले सेंटेंसेस में भी यूज होता है, जैसे कि, अ, वह आ रहा होगा, गा देखिए आ रहा होगा, तो ये भी तो आपका प्रेजेंट का है, प्रेजेंट में ही वो आ रहा होगा। लेकिन यहाँ पर ये गागेगी आप याद मत कीजिए, मैं आपको बताता हूँ जो भी कार्य आपको फ्यूचर के लिए बोलने हैं, फ्यूचर में करने हैं, उन सब के लिए आपको विल का यूज करना पड़ेगा अपने सेंटेंसेस में। अब से आपको कहीं पर भी किताबों में कोई बोलता हुआ दिखे, टीवी में, किसी शो में, यदि वहां पर आपको विल सुनाई दे तो उसका मतलब है कि वो फ्यूचर के बारे में बोल रहा है। अब देखिए इसका स्ट्रक्चर क्या है। इसके स्ट्रक्चर है आपको सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद विल, उसके बाद जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। देखिए एग्जाम्पल, वह आज आएगा, यानी कि वह भी आया नहीं है, तो इसकी इंग्लिश बनेगी ही विल कम टुडे, यानी कि वह आज आएगा, आज के दिन में ही आएगा। तो इसलिए हमने इसको फ्यूचर में रखा है, क्योंकि अभी तो भाई वो आया नहीं है। फ्यूचर का मतलब ये नहीं है कि कल ही फ्यूचर है, इस प्रेजेंट को छोड़कर जिसमें हम जी रहे हैं, इसको छोड़कर आने वाला सब कुछ हमारे लिए फ्यूचर है। तो इसलिए वह आज आएगा, यानी कि वह अभी तक आया नहीं है, वो आज आएगा, तो ही विल कम टुडे, तो इस तरह से बोलेंगे। नेक्स्ट देखिए, वो टीवी देखेगा, यानी कि अभी उसने टीवी देखा नहीं है, तो फ्यूचर में देखेगा, तो ही विल वॉच टीवी, तो इस तरह से बना सकते हैं। हम स्कूल जाएंगे, यानी कि we will go to school, तो इस तरह से कोई कार्य हम फ्यूचर में करेंगे, उन सब के लिए हमें यूज करना है विल का। तो विल आपके अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा हैज और हैव। अब तक आपको मैंने हैज और हैव को टू के साथ बताया था। ये देखिए यहाँ पर हैज और हैव, इन सब के साथ मैंने टू लगवाया था और इसका सेंस निकला था करना है। लेकिन यहाँ पर जो हैज और हैव है इसके साथ आपका टू नहीं है, ये सिर्फ सिंपल है। और इसका देखिए, इसका मतलब निकलता है चुका है या फिर गया है, या फिर चुका है, गया है, लिया है, दिया है, ऐसे बहुत सारे निकलते हैं। तो मैं कहाँ तक लिखूंगा, इसलिए मैंने दो चीजें लिखी हैं जो मैंने मैंने चुका है और गया है। इन दोनों का सेंस देखिए, समझिए। चुका है और गया है का मतलब है कि कोई चीज खत्म हो चुकी है प्रेजेंट में, या फिर कोई चीज शुरू हो चुकी है प्रेजेंट में। तो प्रेजेंट को लेकर चलना है हमें, ना पास्ट को लेना है ना फ्यूचर को। प्रेजेंट में हमारे बोलते टाइम तक या फिर इसके थोड़े बहुत आगे पीछे कोई चीज या तो खत्म हो चुकी है या फिर खत्म हो गई है, या फिर शुरू हो चुकी है या फिर शुरू हो गई है। इस तरह का भाव यदि कहीं पर कोई निकलता है तो आपको हैज और हैव इन दोनों का यूज करना है। आपको मैंने बता ही दिया, हैज का यूज थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ, हैव का यूज बचे कुचे सब के साथ। अब देखिए इसका जो स्ट्रक्चर है उसमें आपको सबसे पहले सब्जेक्ट यूज करना है, उसके बाद हैज और हैव इन दोनों में से किसी एक का यूज करना है, और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट। अब देखिए यहाँ पर मैंने जो स्ट्रक्चर लिखा है इसमें हैज और हैव के बाद टू नहीं लिखा, और यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म आई है क्योंकि ये प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो मैंने बताया था सब्जेक्ट हैज हैव के बाद टू है और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो आपको एक चीज समझ में आई, जहां पर भी हैज और हैव के साथ टू दिखे तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, और कहीं पर यदि हैज और हैव अकेला दिखे तो उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए इसके कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि वो खेल चुका है, तो इसकी इंग्लिश बनेगी ही हैज प्लेड, यानी कि उसने खेलने का जो काम है वो प्रेजेंट तक खत्म कर दिया है, खत्म कर चुका है। अब देखिए निचला एग्जाम्पल क्या है, वो पढ़ लिए हैं, यानी कि दे हैव स्टडीड, यानी कि अब हम इसे दो तरह से बोल सकते हैं, वो पढ़ चुके हैं, इसका भी सेम भाव निकलेगा, दे हैव स्टडीड, वो पढ़ लिए हैं, दे हैव स्टडीड, दोनों का एक ही भाव निकलेगा क्योंकि काम तो एक ही किया है प्रेजेंट तक। तो आपको इन स्पेलिंगों को, इनके जो है चुका है, गया है, इन चीज़ों को रटना नहीं है, आपको सिचुएशन समझनी है कि भाई जिन कार्यों को प्रेजेंट में, जो कार्य प्रेजेंट में खत्म हो चुके हैं, हो गए हैं या फिर शुरू हो गए हैं या फिर शुरू हो चुके हैं, उन सब के लिए हमें हैज और हैव का यूज करना है और उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देनी है। बस इस तरह से समझना है। नेक्स्ट देखिए, हमने शुरू कर दिया है, मैंने आपको बोला था ना कोई काम शुरू कर दिया है तो इसके लिए यूज होगा वी हैव स्टार्टेड, यानी कि हमने शुरू कर दिया है। यहाँ पर देखिए प्ले का जो पहला सेंटेंस है, ही हैज प्लेड, प्ले के पीछे ईडी लगाकर मैंने इसको थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है। स्टडी के पीछे ईडी लगाकर इसको मैंने थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया है। और इसी तरह से स्टार्ट के पीछे ईडी लगाकर स्टार्टेड, यानी कि वी हैव स्टार्टेड, हमने शुरू कर दिया है। इस तरह से इनको कन्वर्ट कर दिया है। तो आपको हैज और हैव ये अब अच्छे से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट है हमारा डिड। डिड को लेकर बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, कहीं पर कुछ मीनिंग निकलता है, कहीं पर कुछ निकलता है। तो देखिए मैं आपको आज इसे सिंपल भाषा में बिल्कुल समझा दूंगा। डिड का मतलब होता है लिया, दिया, ली, दी, यानी कि पास्ट में यूज होता है, यानी कि जो कार्य पास्ट में, पास्ट में हुए या नहीं हुए, यदि नहीं हुए, वैसे ज़्यादातर जो पास्ट में नहीं हुए उनके लिए यूज होता है डिड, यानी कि नेगेटिव सेंटेंसेस में आपको डिड का सबसे ज़्यादा यूज मिलेगा। अब देखिए इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसका स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट सबसे पहले लिखना है, उसके बाद आपको डिड लगाना है और नॉट। मैंने आपको बताया था ना जो नेगेटिव सेंटेंसेज है उनमें सबसे ज़्यादा यूज मिलेगा आपको डिड का, जो कि पास्ट के हैं, यानी कि आपको डिड का यूज ज़्यादातर मिलेगा सिंपल पास्ट में। और उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट। एक चीज हमेशा याद रखना, ये जो डू, डज और डिड ये तीनों हैं, ये तीनों आपकी ज़्यादातर नेगेटिव वाले सेंटेंसेस में मिलेंगे और इनके साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही यूज होगी। ये बात आप अपने दिमाग में बिठा लो, जब भी आप इस तरह के सेंटेंसेस बोलो नेगेटिव वाले, पास्ट वाले, तो आपको डिड के साथ नॉट लगा देना है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमेशा याद रखनी है। और यदि प्रेजेंट के कोई नेगेटिव वाले सेंटेंसेस हैं तो उन सब में आपको डू और डज के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है और नॉट लगाना है। तो समझ में आ गया होगा। एग्जाम्पल देखिए, मैं नहीं गया, मैं नहीं गया यानी कि मैं पास्ट में नहीं गया, तो इस तरह का सेंस निकलता है। इंग्लिश देखिए, आई डिड नॉट गो या फिर आई डिडंट गो, तो इस तरह से आप बना सकते हैं कि मैं नहीं गया। नेक्स्ट है, उसने नहीं देखा, यानी कि कोई चीज है, यानी कि कोई टीवी है, कुछ भी है, तो इसमें बोला है कि उसने नहीं देखा, यानी कि पास्ट की बात हम बता रहे हैं, तो इसकी इंग्लिश बनेगी ही डिडंट वॉच, यानी कि उसने नहीं देखा, तो इस तरह से बनाएंगे। नेक्स्ट है, हमने नहीं पूछा, यानी कि मैंने उससे पूछा नहीं, मैं भूल गया, तो इसकी इंग्लिश बनेगी वी डिड नॉट आस्क. तो इस तरह से डिड का यूज पास्ट के उन सभी कार्यों को बताने के लिए करेंगे जो आपने नहीं किए या फिर किसी ने नहीं किए।
तो आपको Did समझ में आ गया होगा अच्छे से। तो चलिए नेक्स्ट देखिए, यदि अभी तक आपने हमारी बुक को बाय नहीं किया है और हमारे ऐप को भी डाउनलोड नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और वहां पर ना आपको मोर का ऑप्शन मिलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन ज्यादा बड़ा नहीं दिख रहा, अब यूट्यूब ने अपडेट कर दिया डिस्क्रिप्शन को, तो मोर का ऑप्शन मिलेगा, मोर पर क्लिक कीजिए, वहां पर पूरा डिस्क्रिप्शन आपको दिखाएगा। तो आप यदि हमारी बुक को बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और इसका प्राइस एक सौ निन्यानवे रुपये है। और यदि आप इनको अलग अलग बाय करना चाहते हैं तो अलग अलग भी कर सकते हैं, लेकिन अलग अलग आपको बहुत ज़्यादा महंगी पड़ेंगी। यहाँ पर एक सौ निन्यानवे में सब कुछ मिलेगा आपको, जो भी इंग्लिश में होता है सब कुछ। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और हमारे ऐप को भी डाउनलोड कीजिए। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है हमारा will have to. Will have to का मतलब देखिए क्या होता है। Will have to का मतलब होता है कि कोई कार्य करना पड़ेगा या फिर पड़ेगी। अब यहाँ पर करना पड़ेगा का मतलब क्या है? करना पड़ेगा का मतलब है, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि विल का यूज वहां पर होगा जो आपके फ्यूचर के वाक्य होंगे, फ्यूचर के काम होंगे। तो मतलब विल जहां पर आपको दिखे फ्यूचर, तो यहां पर विल हमने लगाया हुआ है Have to के साथ। मैंने अभी पढ़ा था Have to का मतलब क्या होता है। Have to का मतलब होता है करना है, यानी कि कोई काम करना है, ये Have to का मतलब है। लेकिन यदि मैंने इसके साथ विल लगा दिया तो इसका मतलब है कि आपको अब जो भी कुछ करना है वो फ्यूचर में करना है। अब यहाँ पर Have to का मतलब था पहले प्रेजेंट में करना है, नियर प्रेजेंट में। तो यहाँ पर विल के साथ Have to लगाने का मतलब है कि कोई कार्य आने वाले समय में फ्यूचर में हमें करना है या फिर करना पड़ेगा। अब इसको हम करना है तो नहीं बोल सकते, करना है का मतलब निकलेगा कि प्रेजेंट में हमें वाक्य ऐसे ही लगेगा कि भाई मुझे जाना है, तो इसका मतलब है कि अभी हम प्रेजेंट की बोल रहे हैं। लेकिन हमें इसको थोड़ा सा और डिजाइन करके फ्यूचर की तरफ ले जाने के लिए इसमें गा लगाना पड़ेगा कि हमें करना पड़ेगा, हमें आना पड़ेगा, तुम्हें जाना पड़ेगा, यानी कि कोई कार्य जरूरी है जो आपको फ्यूचर में करना पड़ेगा। तो इस तरह का सेंस निकलेगा। इसका देखिए स्ट्रक्चर क्या है, सब्जेक्ट सबसे पहले लिखना है, उसके बाद विल और हैव और टू, और उसके बाद हमेशा आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और ऑब्जेक्ट आपका आ जाएगा। देखिए कुछ एग्जाम्पल्स, मुझे जाना पड़ेगा, तो इसकी इंग्लिश बनेगी I will have to go, यानी कि मुझे जाना पड़ेगा। नेक्स्ट देखिए, तुम्हें करना पड़ेगा, you will have to do, इस तरह से आप बनाएंगे। नेक्स्ट है उसे देखना पड़ेगा, she will have to watch. तो इस तरह से कोई कार्य फ्यूचर में करना पड़ेगा, उस वाले सेंस को निकालने के लिए आपको यूज करना है Will Have to का। तो आपके Will Have to भी अच्छे से बिल्कुल समझ में आ गया होगा। यदि आपको कहीं और दिक्कत दिखती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके जो आपने सवाल पूछा है उसका आंसर आपको दे दूं। तो देखिए नेक्स्ट देखते हैं should have. Should have का मतलब क्या होता है, तो देखिए आप पहले शुड को समझिए। शुड का मतलब होता है चाहिए, और यदि Modal verb के साथ शुड के साथ हमने हैव लगा दिया तो इसका मतलब निकलता है चाहिए था। मुझे पता है आपको ये जो हैव और जो Has है ये बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, तो इनके लिए मैं किसी स्पेशल वीडियो में आपको बताऊंगा। यदि आपको स्पेशल वीडियो चाहिए Has और हैव के लिए तो अभी वीडियो को यूज करके नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और उसके बाद वीडियो को शुरू से मतलब यहीं से फिर से देखें। तो देखिए Should Have का मतलब है चाहिए था, एग्जाम्पल देखिए, उससे पहले स्ट्रक्चर देख लेते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद शुड हैव और उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और ऑब्जेक्ट। अब ये जो चाहिए था है, इसका मतलब है कि आपको कोई कार्य पास्ट में करना चाहिए था, यानी कि हम उसे सलाह दे रहे हैं कि भाई तुम्हें वहां जाना चाहिए था, तुम्हें पढ़ना चाहिए था, तुम्हें सोना चाहिए था, तुम्हें ये करना चाहिए था, तुम्हें फलाना काम करना चाहिए था, यानी कि पास्ट में तुम्हें ये करना चाहिए था लेकिन तुमने किया नहीं, इसीलिए तो हम उसे प्रेजेंट में सलाह दे रहे हैं कि भाई ऐसे ऐसा करना चाहिए था तुम्हें, तो तुमने किया नहीं। एग्जाम्पल देखिए, तुम्हें खाना खाना चाहिए था, यानी कि वो भी तो भूखा बैठा है और उसने खाना ही नहीं खाया, तो इसकी इंग्लिश बनेगी यू शुड हैव ईटन, यानी कि तुम्हें खाना खाना चाहिए था। नेक्स्ट देखिए, उसे देखना चाहिए था, तो इसकी इंग्लिश बनेगी ही शुड हैव सीन, उसे देखना चाहिए था। पहला है तुम्हें खाना खाना चाहिए था, यू शुड हैव ईटन। दूसरा है उसे देखना चाहिए था, ही शुड हैव सीन। तो इस तरह से आप बनाएंगे। नेक्स्ट है हमें बोलना चाहिए था, यानी कि वी शुड हैव स्पोकन। तो इस तरह से आप शुड हैव को समझ सकते हैं चाहिए था वाले सेंस में। तो चलिए नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारा वुड बी। अब देखिए वुड बी क्या है, वुड बी में है होगा, होगी। अभी मैंने आपको बताया था ना विल, जब मैंने आपको पढ़ाया था तो देखिए विल में मैंने आपको गा गी लिख के दिखाया था, तो देखिए गा और गी इसमें भी आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर तो इसमें वुड का यूज हो रहा है, इसीलिए मैंने आपको बोला था विल का यूज आपको सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर वाले सेंस में करना है, वुड का यूज आपको प्रेजेंट वाले सेंस में करना है, आपको गी गा गी पे नहीं जाना है। यदि गी गा गी पे लगे रहोगे तो कभी जिंदगी में इंग्लिश नहीं सीखोगे। इन चीज़ों को भूल जाओ, अब आप छोटे बच्चे नहीं हो। यदि आपको अभी, अभी आप तीसरी चौथी में, पांचवी छठी में या फिर टेंथ क्लास में पढ़ते हो, आपको बोर्ड एग्जाम में सेंटेंस बनाने हैं तो आप गै गा गी से पढ़ सकते हैं। लेकिन यदि आप स्पोकन इंग्लिश की प्रैक्टिस कर रहे हैं, स्पोकन इंग्लिश सीख रहे हैं, तो आप इन गै गा गी को भूल जाओ, आपको इनके सेंस को समझना है। और सेंस मैंने बहुत अच्छे से अपनी सभी वीडियो में हर एक टॉपिक का समझाया है। मैं आपको कहीं पर भी ऐसे समझाता नहीं मिलूंगा कि भाई ये चुका है से याद करो, ये गा गी से याद करो, ये ता ते ती से याद करो, ऐसे मैंने कहीं पर कुछ नहीं बताया। मैंने हमेशा आपको सेंस समझाने की कोशिश की है। मेरी सारी वीडियोस को आप देख सकते हो, सब में मैंने आपको सेंस ही बताया है। तो चलिए, इसका मतलब है वुड बी का हो, होगा या फिर होगी, यानी कि कोई कार्य प्रेजेंट में कोई कर रहा होगा या फिर नहीं कर रहा होगा, उस तरह का सेंस निकलता है। स्ट्रक्चर देखिए, स्ट्रक्चर है सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद आपको वुड बी का यूज करना है या फिर ऑब्जेक्ट। अब देखिए मैंने यहाँ पर वुड बी लिखा है लेकिन यहाँ पर वर्ब नहीं लिखा, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर हमें वर्ब का यूज नहीं करना। वुड बी का यूज आप दो तरह से कर सकते हो, एक वर्ब के साथ, एक विदाउट वर्ब के साथ। तो यहाँ पर जो मैं आपको बताऊंगा वो विदाउट वर्ब के साथ है, और जो वर्ब के साथ है उसमें आपका सेंस निकलेगा रहा होगा, रही होगी। लेकिन यहाँ पर मैंने आपको विदाउट वर्ब के बताया है, तो इसका मतलब निकलेगा कि प्रेजेंट में कोई कहीं पर होगा या फिर नहीं होगा। तो चलिए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। वह घर पर होगी, तो इसकी इंग्लिश बनेगी she would be at home, यानी कि वह अभी मेरे बोलते टाइम घर पर होगी। ऐसी मैं पॉसिबिलिटी दिखा रहा हूं, ऐसी मैं संभावना दिखा रहा हूं कि भाई मेरे हिसाब से तो वह भी घर पर होगी, यानी कि she would be at home, इस तरह से।
पापा वहाँ होंगे, यानी कि कोई हमसे पूछने आया भाई तुम्हारे पापा जी कहाँ पर हैं, तो हम बोल सकते हैं कि पापा वहाँ होंगे। कई बार आप बोलते भी हैं कि पापा जी उस रूम में होंगे, पापा वहाँ पर होंगे। तो इसका जो इंग्लिश में ट्रांसलेशन निकलेगा, पापा Would be there, यानी कि पापा वहाँ होंगे। इस तरह से आप ऐसे भी बोल सकते हैं पापा वहाँ हो सकते हैं। तो इसके लिए आप बोल सकते हैं पापा could be there, would be के स्थान पर आप Could be का यूज कर दीजिए। इस तरह से आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, मम्मी रसोई में होगी, यानी कि मम्मी हमारे हिसाब से रसोई में होगी, अब मम्मी है या नहीं है वहां पर ये हम कह नहीं सकते। तो हम ये बोल सकते हैं कि भाई मम्मी रसोई में होगी, तो इसका मतलब है कि वो इस टाइम रसोई में ही होती हैं। तो हम उस समय को देखते हुए, उस समय को देखते हुए ये बता रहे हैं हमारे हिसाब से वहां पर होंगी, भाई वहां पर है या नहीं है इसके लिए तो हम श्योर नहीं है, लेकिन हमारे हिसाब से तो भाई वो रसोई में ही होंगी। तो इस तरह का सेंस निकलेगा। तो mom would be in kitchen, तो इस तरह से बनाएंगे। तो Would be का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि प्रेजेंट में कोई कहीं पर होगा, ऐसी आप संभावना दिखा रहे हैं। नेक्स्ट है Must. Must का मतलब होता है जरूर। देखिए तीन जो Modal verb है आपके, मे, माइट और Must, ये तीनों ऐसे हैं जो सबको कंफ्यूज करते हैं, लेकिन मैं आपको इनकी आज कंफ्यूजन को दूर करूंगा। Must, मे और माइट, इनका आप किसी भी Modal verb के स्थान पर यूज कर सकते हैं। सेंस उसका ही देंगे जिसका सेंस आप निकालना चाहते हैं। इसका वैसे मतलब होता है कि आपको मतलब हंड्रेड परसेंट जरूरी ही कोई काम करना है, ये Must का मतलब होता है। देखिए इसका जो स्ट्रक्चर है उसमें गड़बड़ कर रखी है, तो इसमें यहाँ पर जो है, यहाँ पर ये Could के स्थान पर आपको Must का यूज करना है, शायद टाइपिंग गलत हो गई है, तो यहाँ पर आपको Must लगा देना, याद रखना Must. तो चलिए देखते हैं इसके कुछ एग्जाम्पल्स। वह जरूर देखेगा, यहाँ पर देखिए जरूर लिखा हुआ है, वह जरूर देखेगा, तो इसकी इंग्लिश बनेगी ही Must वॉच, यानी कि अब देखिए देखेगा, यानी कि ये फ्यूचर में जा रहा है, लेकिन मैंने आपको अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि मे, माइट और Must, इनका यूज आप किसी भी Modal verb, हेल्पिंग वर्ब के स्थान पर कर सकती है, या उनका ही सेंस निकालेंगे। तो जरूर के लिए हमने इसमें Must का यूज किया है। यदि हम बोलते कि वह देखेगा तो हम बोलते ही Will वॉच, इस तरह से कुछ बोल सकते थे, या फिर ही वॉचेस, इस तरह से भी आप बोल सकते थे। लेकिन जरूर को हमें दिखाने के लिए, इसमें कंपल्सन को दिखाने के लिए हमने जो है Must का यूज कर दिया है। नेक्स्ट देखिए, आप जरूर आएंगे तो you Must कम, इस तरह से बोलेंगे। हमें जरूर जाना है, वी Must गो, तो इस तरह से आप Must को भी समझ सकते हैं। नेक्स्ट है हैज और हैव। अब आपको Has Have तीन तरह से मिल गया। एक मैंने आपको बोला था Has Have के साथ टू, एक बोला था Has Have सिंपल, उसमें आपको वर्ब लगाई थी, लेकिन ये वाला देखिए इसमें कोई वर्ब नहीं है, इसमें Has Have और उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट का यूज करना है। यहाँ पर जो Has Have है इसका मतलब है कि प्रेजेंट में आपके पास कोई चीज है या फिर आपके पास कोई चीज नहीं है, ये वाला सेंस निकालेगा। एग्जाम्पल देखिए, मेरे पास पेन है, तो इसकी इंग्लिश बनेगी I have a pen. देखिए यदि आप गड़बड़ा जाते हैं कि भाई कैसे इनको याद करें। तो जब भी आप मेरी वीडियोस को देखें, किसी भी चैनल की वीडियोस को देखें, तो आप एक कॉपी पेन में उनको लिख लिया करें कि भाई मैंने आज इस वीडियो से क्या क्या सीखा है, और इस वीडियो को लाइक कर दिया करें, जिससे कि आपको बाद में उसे ढूंढने में आसानी हो। क्योंकि जब आप लाइक कर देते हैं तो आपको लाइक वाले सेक्शन में सारी वीडियोस आपकी एक साथ दिख जाती हैं। तो मेरे पास पेन है, I have a pen, मैंने अभी बोला था हमारे पास प्रेजेंट में कुछ है, उस चीज़ को बताने के लिए हमें हैज हैव का यूज भी करना आता है विदाउट वर्ब के। उसके दो भाई हैं, ही हैज टू ब्रदर्स, तो इस तरह से बनाएंगे। हमारे पास माँ है, तो इसकी इंग्लिश बनेगी वी हैव मॉम, मदर भी बोल सकते हैं, मैंने मॉम लिख दिया पर यहाँ पर। तो इस तरह से हैज हैव को आप विदाउट वर्ब समझ सकते हैं। नेक्स्ट है विल बी, यानी कि विल का मतलब फ्यूचर के लिए, यानी कि कोई काम फ्यूचर में हो रहा होगा, कोई चीज कोई काम कर रहा होगा, यानी कि रहा होगा वाले सेंस में आपका यूज होगा विल बी। इसका देखिए सब्जेक्ट सबसे पहले आएगा, उसका विल, उसके बाद आपको विल बी का यूज करना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, जहां पर भी रहा होगा कंटिन्यूटी आएगी, वर्ब के साथ आईएनजी हमेशा आएगी, और उसके बाद आपको ऑब्जेक्ट यूज करना है। एग्जाम्पल है वह खेल रहा होगा, तो इसकी इंग्लिश बनेगी ही विल बी प्लेइंग, यानी कि वह खेल रहा होगा प्रेजेंट में नहीं फ्यूचर में। मैंने बोला था ना फ्यूचर के यूज करना है विल का, तो वह फ्यूचर में खेल रहा होगा, अभी नहीं आने वाले समय में खेल रहा होगा, तो ही विल बी प्लेइंग. नेक्स्ट देखिए हम जा रहे होंगे, वी विल बी गोइंग, और उसके बाद है वो देख रहे होंगे, दे विल बी वॉचिंग. तो इस तरह से आप इसका यूज करेंगे। तो आशा है कि आपको ये जो वीडियो है ये अच्छी लगी है और आपको अब इनमें से किसी भी टॉपिक में जो है कोई डाउट नहीं है। तो वीडियो आपको कैसी लगी है जरूर बताइएगा, एक अच्छा सा कमेंट भी कीजिएगा। आप कमेंट नहीं करते हैं, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, और चैनल पर यदि नए हैं और पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब तो करना बिल्कुल भूले ही ना। आपकी इंग्लिश बिल्कुल मजबूत हो जाएगी यदि आप चैनल को कुछ दिन भी रेगुलर फॉलो करोगे तो। तो आज की वीडियो इतनी ही, थैंक यू.